अस्सलाम वालेकुम उम्मीद है जी आप सब ठीक ठाक होंगे। आज आपके साथ एक गले की cutting और stitching जो है वो शेयर करेंगे। वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले जी मैंने ये चेपी ले ली है और चेपी की जो मेजरमेंट है वह मैं वो करूँगी। गले की जो चौड़ाई है वो मैंने साढ़े तीन पे निशान लगाया है और जो गहराई है वो मैंने सात इंच पे निशान लगाया है। अब सात इंच से आगे डेढ़ इंच पे एक और निशान लगाएँगे और उस निशान को आधा इंच अंदर की तरफ़ रखेंगे। ये देखें जी, आधा इंच आपने ऐसे ट्रेस करके अंदर की तरफ़ करना और इसकी एक छोटी सी वी जो है वो आपने ड्रॉ कर लेनी है। अब गले की शेप ड्रॉ करने से पहले आप इसका जो बॉक्स है वो ड्रॉ कर लें, यानी कि साढ़े तीन पे फिर निशान लगाएँ और इस तरह से बॉक्स ड्रॉ करके फिर गले की जो गुलाई है वो देंगे। इससे गले की जो गुलाई है वो करने में ज़्यादा आसानी रहती है और गला बनाने में फिर ज़्यादा तंगी नहीं होती, नीटनेस भी ज़्यादा आती है। अब मैं इसकी cutting कर लूँगी। cutting करने के बाद साइडों से भी फिर मैं इसका एक एक इंच का मार्जिन छोड़ने के बाद cutting करूँगी। ये देखें जी, गले की cutting हो गई है। अब साइडों से भी एक एक इंच का मार्जिन छोड़ने के बाद cutting करेंगे और इसको जी kapray पे चिपका लेंगे चेपी को और साइडों से इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करने के बाद साइडों से इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। अब मैंने kapray की भी जो है qameez उसकी भी मैंने क्रीज़ बना ली है दरमियान में और जो गला है उसकी भी क्रीज़ बना ली है। अब मैं क्रीज़ पे पहले निशान लगाऊँगी और सिलाई लगा लूँगी। सिलाई लगा के बाद में इसकी वी पे सिलाई लगाएँगे। पहले दरमियान में मैंने सिलाई लगाई है और बाद में जो वी है इस पे सिलाई लगा लेंगे। बाकी अभी ये जो फैब्रिक है वो हमने कट नहीं करना, पहले सिर्फ यही सिलाई लगानी है और कपड़े का जो क्रीज थी मैंने बनाई उस पर भी मैंने चौक से निशान लगा लिया है। अब इसका एक एक इंच की इसका ये बॉर्डर है, इसके इसमें से मैं एक एक इंच की चौड़ी जो पट्टियां हैं वो cutting करूँगी। पट्टियों की जो मैंने लंबाई रखी है वो बारह इंच रखी है और जो चौड़ाई है वो एक एक इंच है इन दोनों की। ये इस तरह से दो डिफरेंट पट्टियां मैंने तैयार कर ली हैं। पट्टियां तैयार करने के बाद इनकी मेजरमेंट कर लेंगे तो ताकि ये बराबर हैं। सिलाई अभी मैंने इसके यहाँ नहीं लगानी है। पहले आपने पट्टियों की जो हल्की सी शेप है इस तरह से पानी लगा के तो वो कर लेनी है ताकि बाद में जो आपकी शेप है वो सही बने। ये देखिए जी, मैंने इसको इस तरह से थोड़ा सा प्रेस कर लिया, हल्का सा इसमें कर्व आ गया है। जब आप इस तरह से प्रेस करते हैं तो इसमें हल्का सा जो कर्व होता है वो फिर आ जाता है। एक तरफ को टर्न करके जब आप इसको प्रेस करेंगे तो आपका हल्का सा इस तरह से कर्व आ जाएगा। इससे आपको वी बनाने में ज़्यादा आसानी रहेगी। अब इसको kapray पे जो है कप, कैसे अटैच करना है उसका तरीका भी शेयर करते हैं। जो वी का किनारा किनारा है उस पे आपने इसके सिलाई लगानी है।
ये देखें जी, इस तरह किनारे पे रखना है और सिलाई लगा लेनी है। वी की बिल्कुल साइड से आपने सिलाई जो है इसके किनारे किनारे पे लगानी है। ये देखिए कपड़ा थोड़ा सा आपने ऊपर बढ़ा के रखना है, तकरीबन एक इंच आप बढ़ा लें ताकि आपको बाद में तंगी ना हो, कपड़ा कम या ज़्यादा ना हो। इस तरह से ये देखिए वी की तरफ अंदर की तरफ आपने रखना है और फिर इस पर सिलाई लगा लेनी है। अब निशान इस पर चूँकि मैं पहले ही लगा चुकी हूँ दरमियान वाला, इस वजह से फिर मुझे ज़्यादा तंगी नहीं होगी। अगर क्रीज़ बनाते हैं kapray की क्रीज़ ख़त्म हो जाए तो फिर आपको तंगी होती है सिलाई लगाने में, इसलिए अगर निशान लगा लें तो ज़्यादा बेहतर है। अब मैंने एक साइड पे पट्टी लगाई है, अब ये जी दूसरी साइड वाली पट्टी भी इसी तरह से लगाएंगे। कर्व चूँकि मैंने इसको हल्का सा दे लिया था, इस वजह से फिर मुझे लगाने में तंगी नहीं होगी। अब दोनों साइड की पट्टियां जो हैं वो मैंने लगा ली हैं। लगाने के बाद इनकी जो सिलाई है, नीचे वाली जो पट्टी है उसको मैंने एक्स्ट्रा को कट कर लिया है। अब सिलाई अभी मैंने इसकी पूरी नहीं लगानी, यहाँ से जो सिलाई है थोड़ी सी मैंने इसकी खुली रखनी है। साइडों वाली सिलाई है, इस पे मैंने लगानी है जी ये जो लेस, ये शटल लेस है, इसी की वजह से मैंने जो सिलाई है वो फिर कंप्लीट नहीं की थी। ये देखें अब यहाँ से आसानी से हमारी ये जो शटल लेस है ये लग जाएगी। अब इसकी साइडों पे मैंने शटल लेस लगा लेनी है। कोना ध्यान से फोल्ड करेंगे। अब शटल लेस लगाने के बाद जो बाकी इसका ऊपर वाला गले की गुलाई थी वहाँ भी हम सिलाई लगा लेंगे। पट्टी जो थी वो मैंने तैयार कर ली है, ऊपर जो गले की गुलाई थी वहाँ भी अब सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से ये पट्टी लगाना बहुत ही आसान है, बिगनर भी लगा सकते हैं इसको, अगर सेम आप यही मेथड फॉलो करते हैं तो। मैंने काफ़ी अच्छे तरीके से आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, उम्मीद है जी आपको ये समझ आ गया होगा। इसी तरह से आपने अब गले की जो गुलाई है वहाँ भी लगा लेनी है। वी पे चूँकि हम पहले ही सिलाई लगा चुके हैं, वहाँ पे लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ गले की जो गुलाई है उस पे ही आपने सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है वो कट करेंगे। ये देखें जी सिलाई कंप्लीट हो चुकी है हमारी। अब जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो मैंने कट कर लिया, दरमियान में हल्के हल्के से कट लगा लिए हैं। कट लगाने के बाद अब मैं इसको पलट लूँगी। पलट के अच्छी तरह से प्रेस करना है। जब भी आप गला पलट के प्रेस करते हैं तो पानी लगा के उसको अच्छी तरह से प्रेस करें ताकि गले में नीटनेस आए। अब ये मैंने प्रेस करके पलट लिया है। अब मैंने इस पर तुरपाई कर लेनी है और इसके दरमियान में मैंने बटन अटैच कर लेने हैं। उम्मीद है जी कि गले की ये डिज़ाइनिंग आपको अच्छी लगी होगी। काइंडली कमेंट बॉक्स में कमेंट लाजमी कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।